ऐसा mutlibagger stock जिसमें सिर्फ FII का पैसा लगा हुआ है, 72% से ज़्यादा FII investment है और FII का मतलब ज़्यादा प्रॉफिट। तो दोस्तों लाया हूँ आपके लिए एक और mutlibagger stock. डेफिनेटली स्टॉक को अपने रडार में रखो। FII और DII का पैसा भर भर के इसमें लगा हुआ है, जैसे आपको स्क्रीन में देखने को मिल रहा है। FII का 72% के आसपास की होल्डिंग है और 18% के आसपास या 17% के आसपास आपका हमारे घरेलू निवेशक का पैसा है DII का, राइट। तो भाई डेफिनेटली ये स्टॉक एक mutlibagger stock है और बोल देना चाहता हूँ ऑलरेडी ये स्टॉक मल्टीबैगर है। अभी तक स्टॉक ने 11,000% से ज़्यादा रिटर्न दे चुका है। तो भाई देख लो FII भर भर के पैसा छाप रहे इस स्टॉक में। तो डेफिनेटली अगर आपको पैसा छापना है, करंट price चल रहा है स्टॉक का 2000 के आसपास, ठीक है। आपने स्टॉक का नाम गैस तो कर लिया होगा, अगर नहीं करा है तो वीडियो अंत तक देख के चल, चले जाना। बतलाऊंगा मेरा स्टॉक के analysis, साथ में मेरा जो पर्सनली मैं जो पसंद करता हूँ chart analysis, तो उसके माध्यम से बताऊंगा स्टॉक के target एंड स्टॉप लॉस, और देखेंगे कि ये स्टॉक मुझे क्यों पसंद आ रहा है, ठीक है। और आप भी अपना सुझाव नीचे दे सकते हो कि क्या ये स्टॉक डेफिनेटली एक mutlibagger stock बनेगा या नहीं बनेगा, ठीक है। तो आप भी अपना सुझाव नीचे साझा करो ताकि हम स्टॉक के ऊपर और डीप रिसर्च कर पाए। तो लेके चलता हूँ स्टॉक के नाम की तरफ। दोस्तों सबसे पहले आपको दिखाता हूँ इसकी होल्डिंग, ठीक है, कि सच में कि FII का पैसा लगा हुआ है कि मैं से हवा में बातें कर रहा हूँ। तो दोस्तों स्क्रीन में आपको देखने को मिल रहा होगा, ठीक है, ये शेयर होल्डिंग पैटर्न खोला हुआ है मैंने स्टॉक का। स्टॉक का नाम अभी आपको बतलाऊंगा, थोड़ा सब्र करो, ठीक है। आप दोस्तों देख सकते हो दिसंबर की होल्डिंग है, जो FII की होल्डिंग है 72% के आसपास है और 17% आपका हमारा DII का पैसा लगा और 10% मात्र पब्लिक है अपनी जनरल पब्लिक। तो दोस्तों देख सकते हो FII आपको अब सामने दिखेगा ये लेफ्ट में, ठीक है। तो झूठ नहीं है, रियलिटी है कि इसमें FII का पैसा लगा है। स्टॉक का नाम आपने गैस कर लिया होगा, नहीं करा तो देख लो स्टॉक का नाम क्या है। दोस्तों आप देख सकते हो स्टॉक ने कितनी अच्छी रिटर्न दी है लास्ट कुछ सालों में, ठीक है। 2000 के आसपास स्टॉक आपका काफ़ी नीचे के लेवल में ट्रेड किया करता था, अभी तक स्टॉक ने ग्यारह हज़ार बारह हज़ार परसेंट की रिटर्न दी है। तो भाई अगर मैं बात करता हूँ ईयरली बेसिस में तो 15% के आसपास रिटर्न और इक्विटी कमाया है FII ने। तो भैया उनको क्या चाहिए, इतनी बड़ी रिटर्न आ रही है हर साल 15%, तो छोटी बात नहीं होती है। स्टॉक का नाम आपने देख ही लिया होगा, स्टॉक का नाम है HDFC। HDFC bank नहीं है, HDFC है। इसका फुल फॉर्म है housing development finance corporation limited. तो डेफिनेटली स्टॉक को रडार में रखो भाई, एक mutlibagger stock ही हो सकता है। करंट price में भी मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा है, कंपनी प्रॉफिटेबल है और कंपनी के बारे में जान लेते हैं कि कंपनी मुझे क्यों पसंद आ रही है और स्टॉक के target एंड स्टॉप लॉस क्या रहेंगे मेरे हिसाब से, वो भी आप देख के चले जाना। तो प्लीज़ अगर कुछ भी आपको पसंद आए तो मेक श्योर लाइक करें, शेयर करें, शेयर कर सकते हो टेलीग्राम, ट्विटर और फेसबुक में, और साथ में कमेंट करके बता सकते हो कि आपको इस वीडियो में कौन सा बेस्ट पार्ट लगा। अब मैं आपको लेके चलता हूँ उसके technical एंड फंडो फंडो मतलब फंडामेंटल analysis की तरफ। तो दोनों हम ऐड करके बताते हैं कि स्टॉक को हमें बाय करना है नहीं करना है। तो दोस्तों आप देख सकते हो, थोड़ा कंपनी के बारे में आपको बता देना चाहता हूँ। N S C B S E दोनों में लिस्टेड कंपनी है और ये जो बिजनेसेस करती है across banking, insurance, assets and other financial services, ठीक है। और बात करते हैं दोस्तों मार्केट कैप की, तो दोस्तों काफ़ी बड़ा मार्केट कैप भी कंपनी रखती है। ऑलमोस्ट साढ़े चार लाख करोड़ से ऊपर का मार्केट कैप है, ठीक है, फोर पॉइंट फाइव लाख करोड़। एंड अगर करंट price की बात करता हूँ दोस्तों तो टू पॉइंट फाइव के के आसपास ट्रेड कर रहा है, मतलब टू फाइव थ्री नाइन के आसपास अभी ट्रेड कर रहा है। और अगर बात करता हूँ कंपनी डिविडेंड यील्ड की, तो दोस्तों देख सकते हो कंपनी एक परसेंट के आसपास, मतलब एक परसेंट से नीचे का डिविडेंड आपको दे रही है, मतलब काफ़ी कम ये कंपनी आपको डिविडेंड देती है। तो जिस पॉइंट की मैं बात कर रहा था, कंपनी ने लास्ट पाँच सालों में twenty percent C A G R के हिसाब से रिटर्न दी है। तो बात को समझो भाई, FII ने पैसा लगा रखा है तो डेफिनेटली रिटर्न तो बनती है। इसलिए कह रहा हूँ जहाँ पर FII का पैसा मतलब ज़्यादा मुनाफा, ज़्यादा प्रॉफिट। जो मैंने लाइन आपको शुरू में बोली थी वो बहुत अच्छी लाइन थी, ठीक है। और दोस्तों आप देख सकते हो कंपनी एक डिविडेंड भी दे रही है, और जैसे बताया एक परसेंट के हिसाब से अच्छा खासा डिविडेंड नहीं होता है, लेकिन ठीक ठाक होता है, एटलीस्ट डिविडेंड तो कुछ ना कुछ दे रही है कंपनी। और दोस्तों आप देख सकते हो अपना सेक्टर का और अपनी इंडस्ट्री का ये लीडिंग लीड करता है सबको, ठीक है, hdfc. तो डेफिनेटली आप स्टॉक रडार में रख सकते हो, लीडिंग कंपनी है। अगर बात करते हैं क्वार्टरली रिजल्ट्स की, तो दोस्तों आप देखते हैं क्वार्टरली रिजल्ट्स मैंने खोल रखे हैं, आपको स्क्रीन में रिजल्ट दिखेंगे। नेट प्रॉफिट के तरफ लेके चलता हूँ आपको। तो दोस्तों आप देख सकते हो दिसंबर क्वार्टर के रिजल्ट्स हैं, हाँ हाँ दिसंबर क्वार्टर के रिजल्ट्स हैं। तो दोस्तों देख सकते हो दिसंबर क्वार्टर में कंपनी को 6,811 करोड़ के आसपास का प्रॉफिट हुआ है, और जो लास्ट सितंबर क्वार्टर था उसको 5900 करोड़ के आसपास का प्रॉफिट था। तो प्रॉफिट में लगातार एक ग्रोथ नजर आ रही है कुछ क्वार्टर्स में, तो डेफिनेटली स्टॉक हम रडार में रख सकते हैं। बात करते हैं उसके ईयरली प्रॉफिट की, तो दोस्तों आप देख सकते हो जो ईयरली प्रॉफिट है इसके लगातार ग्रोथ नज़र आपको आ रही होगी मार्च 2018 से लेके मार्च 2020, ठीक है। आप देख सकते हो लगातार प्रॉफिट एक इंक्रीज हो रही है। जो करंट टीटीएम है सोलह एक सौ साठ, ठीक है, तो ये भी डेफिनेटली एक ग्रो करेगा, डेफिनेटली ग्रो करेगा, क्योंकि दोस्तों आपको पता है ड्यू टू कोविड बहुत सारी कंपनियों के जो टी टी एम है उसमें गिरावट देखने को मिली है, तो ये भी उनमें से एक है। तो डेफिनेटली स्टॉक का बढ़ा सकते हैं, कंपनी एक अच्छा खासा प्रॉफिट दे रही है, ठीक है। तो नेट इनकम भी आप देख सकते हो, नेट इनकम भी इसकी अच्छी खासी है, ठीक है। नेट इनकम भी आप देख सकते हो दोस्तों, ठीक है। तो लगातार नेट इनकम एक ग्रोथ नज़र आपको आ रही होगी। एफ आई ट्वेंटी में जो प्रॉफिट था उसका इक्कीस हज़ार चार सौ पैंतीस करोड़ के आसपास का प्रॉफिट था, तो डेफिनेटली स्टॉक को रडार में रख सकते हैं। और अर्निंग पर शेयर दोस्तों देखिए, अर्निंग पर शेयर एक सौ तेईस रुपये के आसपास है, ठीक है। तो भाई बहुत बड़ा नंबर होता है एक सौ तेईस, तो डेफिनेटली स्टॉक को रडार में रख सकते हैं। एक अच्छे वैल्यूएशन में आपको स्टॉक मिल रहा है। अगर बात करते हैं कंपनी की स्टॉक price सी जी आर दस सालों का पंद्रह परसेंट है, पाँच सालों का उन्नीस परसेंट है, मतलब आप मान लो एवरेज की हर साल ये पंद्रह परसेंट के आसपास आपको रिटर्न दे रहा है। तो भाई पंद्रह परसेंट के आसपास ही ग्रोथ कंपनी शो कर रही है लास्ट, वो भी दस सालों से, ठीक है। और बीस सालों में तो भैया काफ़ी बड़ा निकल के आता है नंबर, तो डेफिनेटली स्टॉक को बड़ा में रख सकते हो। हॉट स्टॉक में क्या, और दोस्तों आप देख सकते हो कंपनी एक अच्छा खासा कैश फ्लो भी मेंटेन कर रही है दो हज़ार करोड़ के आसपास का, तो ठीक है, अच्छा खासी कंपनी है दोस्तों, आप डेफिनेटली स्टॉक का रडार में रख सकते हो। जैसे मैंने आपको बताया ये एक रीजन है स्टॉक को बाय करने का। FII की होल्डिंग ऑलमोस्ट 72 परसेंट के आसपास है भैया। FII का पैसा जहाँ होता है वहीं हमें INVESTMENT करनी चाहिए। वैसे हर स्टॉक पे तो नहीं करनी चाहिए, लेकिन हाँ इस स्टॉक में डेफिनेटली करनी चाहिए, क्योंकि भैया FII को हर साल 15 परसेंट का ग्रोथ दिख रही है price में, मतलब रिटर्न ऑन इक्विटी 15 परसेंट है हर साल, वो भी लगातार 20 सालों तक। तो भाई कुछ ना कुछ होगा स्टॉक में, इसलिए 15 परसेंट की रिटर्न दे रहा है FII को। अगर आप पैसा लगाते हो तो डेफिनेटली नेक्स्ट 15 सालों में आपको भी वो रिटर्न आ सकती है। लेकिन अब बात करते हैं कि किस price में एंट्री करना चाहिए, क्या स्टॉप लॉस और target का हमें वेट करना चाहिए स्टॉक में। तो देखते हैं हमारा chart analysis. तो दोस्तों chart analysis शेयर करने से पहले बात करते हैं hdfc share की target की। तो दोस्तों देख सकते हो बड़ी बड़ी कंपनीज है, जेफरीज ने इसका target दिया है तैंतीस सौ चालीस रुपये के आसपास, और अभी करंट price चल रहा है दो हज़ार पाँच सौ सत्तर, two thousand five hundred seventy के आसपास। तो दोस्तों देख सकते हो अच्छा खासा अपसाइड मोमेंटम आपको दिख रहा है इस price से भी। तो भाई बड़ी बड़ी जो आपकी आप बोल सकते हो जो ब्रोकरेज हाउसेज है वो बड़े बड़े target दे रही है इस कंपनी के, तो डेफिनेटली स्टॉक को हम रडार में रख सकते हैं। ऐसी बात नहीं है कि नहीं रखा जा सकता, डेफिनेटली रखा जा सकता है, ठीक है। देख सकते हो एक दूसरा analysis रिपोर्ट है, उसने भी इसका स्टॉक का target तैंतीस फोर्टी के आसपास दिया है, तो डेफिनेटली स्टॉक को हम रडार में रख सकते हैं। और दोस्तों देख सकते हैं motilal oswal का तीन हफ्ते की रिपोर्ट है, तीन हफ्ते पहले का आर्टिकल है, तीन हफ्ते पहले का, और उसने भी इसका जो target है तैंतीस सौ रुपये का दिया है। तो बात को समझो, जब इतने बड़े बड़े target आपको मिल रहे हैं, वो भी motilal oswal जैसे वाला कंपनी दे रही है, तो भाई कुछ ना कुछ स्टॉक में बात होगी, इसलिए इतने बड़े बड़े target आपको दे, दे देखने को मिल रहे हैं इस स्टॉक के। तो भाई अब बात करते हैं स्टॉक के chart की। तो दोस्तों chart मैंने आपका गूगल का ही खोल रखा है, तो मैं आपको बोल देना चाहता हूँ दोस्तों उसके target तो मुझे देखो आपको दिखा दिया मैंने, तैंतीस सौ के target है, लेकिन मुझे लगता है पर्सनली ये स्टॉक साढ़े चार हज़ार रुपये आराम से आपको दिखा सकता है दो हज़ार इक्कीस तक, ठीक है। और बात करते हैं स्टॉप लॉस की, दोस्तों देखिए आप जितना स्टॉक नीचे गिरेगा आप स्टॉक को बाय करके चल सकते हो, मतलब हर डिप में स्टॉक बाय, लेकिन ये जो एक, एक एरिया है, ठीक है, ये जो लास्ट एरिया है ये एक इसका सपोर्ट एरिया है। तो अगर आपको इस एरिया के आसपास स्टॉक मिलता है जो price निकल के आता है, मैं आपको price दिखा देता हूँ। तो दोस्तों आप देख सकते हो मैंने price आपको दिखा दिया है 2450, ये एरिया एक सपोर्ट एरिया है इसका। तो अगर आपको 2450 के आसपास स्टॉक मिलता है तो डेफिनेटली एक mutlibagger stock ये होगा जिसमें अच्छी खासी FII की investment है, ठीक है। तो 2450 एक अच्छा बैट होगा स्टॉक में। और बात करते हैं स्टॉप लॉस की, तो दोस्तों आप स्टॉप लॉस लगा सकते हो। देखो अगर लॉन्ग टर्म स्टॉप लॉस आप लगाना चाहते हो तो ये जो लास्ट स्विंग है ये आपका लॉन्ग टर्म स्टॉप लॉस होगा, लास्ट स्विंग, ठीक है। ये लास्ट स्विंग जो बना था कोरोना के समय, ठीक है, तो ये हमारा स्टॉप लॉस जाएगा। लेकिन बाकी अगर आप एक छोटा स्टॉप लॉस लगा सकते हो शॉर्ट टर्म के, तो आप ये स्टॉप लॉस लगा सकते हो, ये जो निकल के आता है आपका आई थिंक एक सेकेंड है, ये जो स्टॉप लॉस निकल के आता है आपका 2000 के नीचे, हाँ शॉर्ट टर्म स्टॉप लॉस रहेगा 2000 के नीचे। हमारा जो target रहेगा वो आप वेट करोगे, जैसे आपको दिखाया है 3300 का target है motilal oswal का, मेरा target में 3500 और 4000 के target है, ठीक है। तो आपको मैंने बतला दिया है। तो भाई डेफिनेटली इस स्टॉक में hdfc share में पैसा लगा के आप भूल सकते हो। Housing development finance corporation limited FII की investment 70% के आसपास है और 17% के आसपास DII की होल्डिंग है और छोटा मोटा पैसा 10% के आसपास आपका जनरल पब्लिक का लगा है। तो भाई खोने के लिए कुछ नहीं है। लास्ट 15 सालों से 15% की सी ए जी आर दे रहा है, मतलब एक रिटर्न ऑन इक्विटी दे रहा है अच्छी खासी। और मुझे लगता है नेक्स्ट 15 साल में भी आपको अच्छी खासी रिटर्न ऑन इक्विटी ये दे सकता है। तो डेफिनेटली अगर आप सोच रहे हो कोई mutlibagger stock जो आपको अच्छी रिटर्न देके जा सकता है और जिसमें FII का पैसा लगाओ, तो यही वो स्टॉक है। आप डेफिनेटली स्टॉक में पैसा लगा के भूल सकते हो नेक्स्ट 5 से 10 सालों के लिए, ठीक है। आपका कोई सुझाव होगा नीचे कमेंट करके बता दीजिए और मेक श्योर यहाँ तक वीडियो देखा है तो लाइक कर देना, शेयर कर देना टेलीग्राम, व्हाट्सअप और फेसबुक में, और ये वीडियो।